Good morning class, welcome back to your video sessions. कैसे हैं आप सब? हम बात कर रहे हैं स्टैंडर्ड एट्थ के चैप्टर नंबर नाइन्थ की साउंड। हमने आगे जो चैप्टर डिस्कस किया था साउंड की डेफिनेशन, साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है, उसके तीन क्वालिटीज़ देखी हमने, पिच, लाउडनेस और क्वालिटीज़, जो तीन कैरेक्टरिस्टिक थी उसकी वो हमने देख ली। अभी जो आगे का चैप्टर बाकी है वो आज ख़त्म नहीं होगा। तो अब जो बाकी का चैप्टर है उसमें से एग्ज़ाम रिलेटेड कितना है मैं सिर्फ आपको यही बताने आया हूँ। आज का वीडियो बहुत शॉर्ट होगा तो सुन लेना, देख लेना। अब जो टॉपिक बचे हैं आपके, ये जो है म्यूज़िक एंड नॉइज़, उसके बाद साउंड, साउंड ट्रैवल्स, ठीक है, उसके बाद नीचे जो टॉपिक है आपके ये रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, ये सारे जो टॉपिक है उसमें से एग्ज़ाम में कितना आने वाला है या फिर क्या-क्या टॉपिक्स अब आपको कवर करने हैं वो आपको मैं बता दूं। तो पहला है आपको पढ़ना है ये डेफिनेशन लैरिंग्स की। ये जो आपकी डेफिनेशन है ना, the organ which help us to speak is called larynx, ये आपको पढ़ना है। सिर्फ आपको इतना ही लाइन याद रखना है। आपको आज के टॉपिक में सिर्फ मैं यही बताने आया हूँ कि आपको कौन सी पांच चीज़ें याद रखनी है, राइट। तो लैरिंग्स की डेफिनेशन आपको याद रखनी है। मैं होमवर्क टाइप करके भेज दूंगा तो बहुत समझ में आ जाएगा। दूसरी आपको बात याद रखनी है कि हमारा कान कितने हिस्सों में बटा हुआ है। तो हमारा कान बटा हुआ है थ्री पार्ट्स में, याद, ये आपको याद रखना है। कौन कौन से पार्ट में है, तो outer ear, middle and inner ear, ये दो चीज़ें यहाँ से याद रखनी है, राइट। क्या याद रखना है यहाँ से, each ear is divide into three parts. हमारे कान के तीन हिस्से हैं, कौन कौन से हैं, तो आउटर, मिडल एंड इनर, बस आपको यही याद रखना है। अब इससे आगे जब हम आगे बढ़ते हैं तो आपको इस टॉपिक में से इतना याद रखना है, इंफ्रासोनिक और अल्ट्रासोनिक की डेफिनेशन, कि जो आवाज़ बीस हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी से लो है, मतलब ट्वेंटी हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी से लो है, जैसे कि उन्नीस फ्रीक्वेंसी, अठारह हर्ट्ज़, सत्रह हर्ट्ज़, ये जो बीस से कम होता जा रहा है ना, ऐसे आवाज़ को क्या बोलेंगे हम, इंफ्रासोनिक्स बोलेंगे, राइट। क्या बोलेंगे, infra, I N F R A S O N I C, infrasonic बोलेंगे। और जो बीस हज़ार हर्ट्ज़ के ऊपर है ना, जैसे कि बीस हज़ार एक, बीस हज़ार दो, ये सारे जो फ्रीक्वेंसी है उसको क्या बोलेंगे, अल्ट्रासोनिक बोलेंगे। क्या बोलेंगे, U L T R A S O N I C बोलेंगे, राइट, अल्ट्रासोनिक बोलेंगे। तो आपको ये चार चीज़ें याद रखनी है अभी के टॉपिक के लिए। आज का वीडियो मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ आपको, सिर्फ ये बताने आया था कि कल से जो आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट हो रही है उसमें ये चैप्टर में से जो हमने अभी तक पढ़ा वो, और आई आज के जो वीडियो में मैंने आपको बताया लैरिंग्स की डेफिनेशन, हमारे कान कितने भाग में डिवाइडेड है, कौन कौन से होते हैं, आउटर, इनर और मिडल, और ये अल्ट्रासोनिक और इंफ्रासोनिक की डेफिनेशन। आपको सिर्फ ये चार चीज़ें याद रखनी है। मैं आपको एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स का जो सॉल्यूशन है एक्सरसाइज का, वो मैं आपको भेज दूंगा ताकि एग्जाम में आप उसको रीड कर सके, ठीक है। तो अब एग्जाम के बाद मिलेंगे इसी टॉपिक के साथ जहाँ पर हमने ख़त्म कर रहे हैं ऊपर नॉइज़ एंड म्यूजिक में से, फिर ये चैप्टर ख़त्म करेंगे एग्जाम के बाद। तब तक आप पढ़ते रहिए, टेक केयर, गुड बाय। और कुछ समझ में ना आए तो मुझे बता दीजिएगा, राइट।